Hello guys, Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम गेहूँ के आटे से मलाई वाली मीठी मठरी बनाएँगे। ये मट्ठी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इन्हें आप कभी भी नाश्ते में चाय के साथ या ऐसे ही कभी भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। आज हम ये स्पेशल दिवाली पर बना रहे हैं, तो आइए गेहूँ के आटे से मीठी मठरी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गणेश जी को नमन। मीठी मठरी बनाने के लिए हमें चाहिए मलाई। ये हमने 200 ग्राम के करीब मलाई ले ली है और 200 ग्राम ही हमने गुड़ ले लिया है। अब इस गुड़ को हम मलाई में भिगो देंगे, 2-3 घंटे रेस्ट करवाएँगे ताकि ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। अगर गुड़ आपका हार्ड है तो आप इसे चूरा करके डालें, अगर ये सॉफ्ट है तो आप ऐसे ही डाल दें। थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे ताकि गुड़ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए।
मलाई में गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है।
अब अगला प्रोसेस, एक कढ़ाई में 100 ग्राम चीनी डाल दी है और 40 ग्राम के करीब हम पानी डाल देंगे और इसे धीमी गैस पर चीनी को घुलने देंगे और चीनी की चाशनी तैयार कर लेंगे।
चीनी की चाशनी तैयार है। थोड़े से बारीक कटे बादाम डाल देंगे, ये ऑप्शनल है। चाशनी हमारी ठंडी होने पर थोड़ी जम गई है, ये सेट हो जाएगी जब हम इसमें मलाई और गुड़ का घोल डाल देंगे। गुड़ और मलाई के मिक्सचर में मिक्स करेंगे आटा और एक सख्त डो लगा लेंगे। जब तक आटा डालते जाएँगे तब तक कि सख्त डो नहीं लग जाता। ये हमने सख्त आटा गूंथ कर तैयार कर लिया है और इसको 15-20 मिनट के लिए रेस्ट करवाएँगे और आटा सेट होकर तैयार हो जाएगा। अब गुथे हुए आटे को अच्छी तरह से मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। आटा हमारा लगकर तैयार हो गया है। अब इसकी हम लोइयाँ बनाकर रख लेंगे। अब इस आटे की लोई को हथेली पर रखकर दूसरे हाथ से दबाते हुए बढ़ाकर मठरी तैयार कर लेंगे।
इस तरह से। मठरी को हम बेलन से भी बेल कर बना सकते हैं, पर ये मलाईदार मठरी है तो इसे हम हाथ से ही बढ़ाएंगे। सारी मठरियों को हम इसी तरह बना लेंगे। ये हमने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाल देंगे शुद्ध घी। मठड़ी जो है ये, ये शुद्ध घी की ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आटे की मलाईदार मठरी को लो टू medium आग पर golden brown होने तक तलेंगे। घी हमें इतना ही गर्म चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे ये मठरी और अब इनको अच्छे से रोस्ट होने तक भूनेंगे। और इस तरह हम बाकी की मठरियाँ और बनाकर रख लेंगे हाथ से। इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब ये देखो थोड़ी थोड़ी सिकनी शुरू हो गई है। अब इनको हम पलट देंगे बड़े आराम से। हमारी मठड़ी में मलाई भी थोड़ी ज़्यादा है और चीनी भी पूरी है, इसलिए मठड़ियाँ थोड़ी थोड़ी टूट जाती हैं ये। अगर आपको अगर आप कम मलाई की मट्ठी बनाएंगे और कम चीनी की बनाएंगे तो वो टूटेंगी नहीं, पर ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप भी प्लीज़ इन मठरियों को ज़रूर ट्राई करें। और इसी तरह हमने इसको एक छलनी में डाल दिया है ताकि इसका एक्सेस जो घी है वो निकल जाए। इसी तरह हम बाकी की बची हुई सारी मठरियाँ तल कर रख लेंगे। आटे की मलाईदार गुड़ वाली मठरी बनकर हमारी तैयार है। और मठरियों के पूरी तरह से ठंडा होने के बाद हम इन्हें कंटेनर में भर कर रख देंगे। आपका जब भी मन हो निकालें और खाएं। ये मठरी एक महीने तक उपयोग में लाई जा सकती है।
अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मठरी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। आज का सुझाव है, आटे की मलाईदार गुड़ वाली मठरी को medium और धीमी आग पर golden brown होने तक तलें। अगला सुझाव, आटे में मलाई या शक्कर अधिक होने से भी मठरी तलते समय घी में बिखर सकती है। बहुत कम गर्म घी में भी डालकर तलने से भी मठरी बिखर सकती है। Thank you so much, take care. आप सभी को मेरा राम राम जी।